सो हेलो एवरीवन तो आप लोगों का इंडियन एयरफोर्स के अगले इंटेक यानी इंटेक वन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का शॉर्ट नोटिस रिलीज़ किया जा चुका है ऑफिशियल वेबसाइट पे। और इस बार ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न ना लिख के एयरफोर्स ने आपको एक्चुअल डेट बता दी है कि आपका फॉर्म कब आएगा, आप कब अप्लाई कर पाएंगे और कब आपका एग्जाम होगा। सारी चीज़ें क्लियर है कि फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में आप लोगों के फॉर्म आएंगे और मिड ऑफ जनवरी में आप लोगों का एग्ज़ाम भी कंडक्ट हो जाएगा और ये हो जाएगा। वो अभी तक क्यों ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न लिख रहे हैं तो सारी चीज़ें अभी आपको पता है। तो अब यहाँ से अब आपको एग्जैक्ट डेट पता है कि कब से कब आपका जो है कितना टाइम आपके पास बाकी है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी ये दुविधा में पड़े हुए हैं कि क्या वो अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, बिकॉज उनकी डेट ऑफ बर्थ मार्जिन में है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पे अवेयरनेस नहीं, एग्जैक्ट डेट यहाँ पे एग्जैक्ट मंथ आपको बताने वाला हूँ कि कब से कब वाले अप्लाई कर पाएंगे और आपको अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ठीक। And with proof with notification आपको बताऊंगा। और जो बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि सर क्लासेस कब से स्टार्ट होंगे, जल्दी से क्लास स्टार्ट करवाइए, तो मुझे पता है कि जितना आपको उत्सुकता है, एक्साइटमेंट है क्लासेस के लिए, उतना मुझे भी है। लेकिन मैं उस एक्साइटमेंट में आके जल्दबाजी में कोई ऐसा डिसीजन नहीं लूँगा, बिकॉज मेरा फिलॉसफी आप जानते हो, अगर मुझे किसी ने पेड़ काटने के लिए बोला है तो मैं ऐसे नहीं कि बस कुल्हाड़ी ली और सटासट लग गए ना, पहले कुल्हाड़ी को तेज करेंगे उसके बाद, ताकि वार कम हो लेकिन जो वार हो सटीक वार हो और ऐसे वार हो कि तुरंत पेड़ कटे। समझ पा रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूँ। ये सारी चीज़ें मैं आपको अभी वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। पहले मैं डेट ऑफ बर्थ का क्लियरेंस कर देता हूँ, उसके बाद इन चीज़ों पे आएंगे मैं क्या कुल्हाड़ी वुल्हाड़ी पेड़ की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हो, ये पिछली बार का जो नोटिफिकेशन है अग्निवायु का, वो है इंटेक वन ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए। तो अभी ये बात तो क्लियर है कि टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू जैसी कोई चीज़ नहीं आएगी, सीधे वन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से चीज़ें स्टार्ट होंगी। अब यहाँ पे मैं नोटिफिकेशन को ज़रा स्लाइड करने वाला हूँ और नीचे आने वाला हूँ, जहाँ पे आ, ये डेट ऑफ बर्थ की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने लिख रखी है। अब जाहिर सी बात है पिछली बार वाले के लिए थी, इस बार वाले के लिए नहीं है। पिछले बार वाले के लिए कितनी थी, उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर उनतीस जून दो हज़ार पाँच, बोथ डेज इंक्लूसिव। इस बार कितनी रहेगी उसको कैलकुलेट करने से पहले एक चीज़ ध्यान में हमें ये रखनी होगी, पिछली बार दो साल का रिलैक्सेशन मिला था जो गवर्नमेंट ने साफ साफ बोला था सिर्फ इसी बार के लिए है, क्योंकि उस समय उतने प्रदर्शन भी हो रहे थे तो उनको रोकने के लिए और स्टूडेंट्स को मतलब एक तरह से आप बोल सकते हो कि थोड़ा सा वही प्रदर्शन को रोकने के लिए, भटकाने के लिए दो साल का रिलैक्सेशन जल्दी से दे दिया उन्होंने। और उन्होंने साफ बोला था कि सिर्फ पहली बार के लिए, आगे से नहीं रहेगा। अब यहीं से हम डेट ऑफ बर्थ निकालेंगे। सिंपल अगर निकालें तो क्या करते हैं, सिंपल सिक्स मंथ और सिक्स मंथ्स ऐड करने होते हैं, यही तो, बिकॉज सिक्स मंथ्स के बाद आपका अगला इंटेक चालू होता है, अगले इंटेक को काउंट किया जाता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपका six month around twenty nine June सन दो हज़ार हो जाएगा। ये क्या है, ये आपकी लोअर लिमिट है, यानी कि इससे आपके उनतीस जून दो हज़ार से पहले का जन्म नहीं होना चाहिए। अभी रुक जाइए, ठीक है, अभी पूरा ये चीज़ नहीं है मैं बोल रहा हूँ, इसके आगे भी कुछ चीज़ें हैं, ठीक है। और दूसरा है उनतीस जून दो हज़ार पाँच, यानी कि मैक्सिमम लिमिट है, अपर लिमिट है, ये आप मान लो उनतीस दिसंबर तकरीबन दो हज़ार पाँच।
29 दिसंबर 2005 से बाद का अगर जन्म है आपका तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ये बात तो यहाँ से क्लियर है, ठीक है। हो सकता है कि कुछ डे, डेट, कुछ डेट थोड़ा सा दिन एक्स्ट्रा मिल जाए, बिकॉज यहाँ पे काफ़ी जल्दी अगला इंटेक आ चुका है, तो ऐसा प्रोबेबिलिटी है कि वहाँ पे हो सकता है कि थोड़ा सा यहाँ पे आपको डिफरेंसेस देखने को मिल सकते हैं, बट मोर और लेस यही रहेगा। बट यहाँ पे कुछ आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। मैंने बोला यहाँ पे 29 जून 2000, यही बोला ना मैंने, लेकिन नहीं, ये 2000 की जगह 2002 कर लो आप। क्यों? क्योंकि अभी मैंने वही चीज़ बोली कि दो साल का जो एज रिलैक्सेशन था वो पहली बार के लिए मिला था, इस बार के लिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के अभी उतनी देर से मैंने नोट वो वीडियो डाला था नोटिस का, कॉल पे कॉल, कॉल पे कॉल। उस समय सी डी एस की मैं क्लास ले रहा था, जो विक्टर बैच आप लोगों का चल रहा है और सी ए पी एफ का घटक बैच, तो वहाँ पे मैं क्लास ले रहा था, तो उस समय मतलब क्लास नहीं लेने दिया, इतना भयंकर कॉल पे कॉल, ठीक है। किसी के सर कब तैयारी स्टार्ट करवाएंगे, क्या हमारा date of birth इतना है, क्या हम अप्लाई कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। तो date of birth का कहीं ना कहीं मैंने क्लियर कर दिया। अगर 29 दिसंबर 2005 से बाद का जन्म है तो शायद आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, शायद क्या 99% मानिए। और जो लोग मार्जिन में उन्हें क्या करना चाहिए वो भी बताता हूँ अभी। और जिनका 29 जून 2002 से पहले है वो शायद अप्लाई नहीं कर पाएंगे। हो सकता है, जैसे मैंने बोला, हो सकता है कि यहाँ पे कुछ डेट्स का रिलैक्सेशन मिल जाए, बिकॉज ज़्यादा इस बार अंतर नहीं रहा है अगले इंटेक में, तो वो देखने वाली बात रहेगी। लेकिन ये मत सोचना कि 2002 का 2001 हो जाएगा, वो नहीं होगा, ठीक है। मोर और लेस यही रहेगा। आप मान लेते हैं मार्जिन में आपका मई है, या फिर आपका 25 जून है, या फिर आपका 15 जून 2002 है, अगर ऐसा है तो आप देखो, मुझे पता है अब इस वीडियो के बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट तुरंत कॉल करेंगे, मैसेज करेंगे कि सर हमारा इतना क्या अप्लाई कर पाएंगे। साफ साफ मैंने इसीलिए बता दिया आपको। अब बहुत लोग कौन कॉल करेंगे कि भाई मेरा 1 जून है सर, 15 मई है, तो इसके रिगार्डिंग तो मैं अभी नहीं बता सकता हूँ अभी, ठीक है, क्योंकि जो एग्जैक्टली जो प्रिसाइज जो कैलकुलेट करके मैंने आपको बताना था वो मैंने बता दिया। अब notification, exact notification first week of November का आएगा, उसका इंतजार करना होगा। तब तक वो आप पे डिपेंड करता है, आप प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट कर सकते हो सारी चीज़ों को, और नहीं करना चाहते आपको लगता है नहीं प्रिपरेशन है मुझे वेट करना चाहिए, तो फिर वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन सारी चीज़ें मैंने आपको स्पष्ट तौर पे बता दी। अगर फिर भी अगर कोई और डाउट होता है इसके अलावा तो वो आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। बाकी आप में से कमेंट बताइएगा जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, क्या आप इस date of birth के ब्लॉक में आते हैं या फिर नहीं, क्या आप अप्लाई कर पाएंगे या फिर नहीं, ठीक है, आप कमेंट ज़रूर बताइएगा। अब आते हैं कि क्लासेस भाई कब स्टार्ट होंगी इंटेक 1 2023 के लिए। पिछले वाले इंटेक में काफ़ी कुछ प्लान कर रखा था, ये करेंगे वो करेंगे, पीटीएस में सिर्फ 15-20 मॉक नहीं, कुछ बहुत स्पेशल प्लान करेंगे, सेक्शनल मॉक टेस्ट देंगे स्टूडेंट्स को कि भाई ये पढ़ाया सीधे उसका टेस्ट दो, ये पढ़ाया टेस्ट दो, एक ग्रुप अलग से क्रिएट करेंगे ताकि सिर्फ वहाँ पे पढ़ाई लिखाई वाली। अभी क्या होता है कि भाई ये ग्रुप का लिंक है तो सब भर भरा के आ जाते हैं उसी में, है ना, कनपुरिया लैंग्वेज में ही बोलते, भरभरा के सब आ गए और, और नॉन सीरियस भी स्टूडेंट आ गए। तो इस बार कुछ ऐसा प्लान किया जाए आप लोगों के लिए, और इस प्लानिंग में कितना टाइम लगेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा, लेकिन क्या-क्या प्लान किया जा रहा है उसका मैं थोड़ा सा ग्लिम्स देता हूँ, कुछ झलक आपको देता हूँ, ठीक है।
तो पीटीएस में जो आपको सिर्फ अभी तक फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलते थे, अभी पंद्रह बीस मॉक टेस्ट मिल गया, लेकिन अभी आपके लिए प्लान किया जा रहा है सेक्शनल मॉक टेस्ट भी। जैसे कि जीके मैंने आपको ये पढ़ा है, इंग्लिश में अनूप सर ने आपको ये पढ़ा है, मैथ्स में दीपक सर ने ये पढ़ा है, रीजनिंग में ये हुआ। तो इनका जैसे कुछ एक एक चैप्टर हो गया, उसका होगा सेक्शनल टेस्ट, उसके डेली तुम्हें मिलते रहेंगे क्विज। जैसे मैंने टॉपिक फिनिश किया तुरंत क्विज मिल गया, ठीक है। मैथ्स में कोई टॉपिक फिनिश हुआ, बिकॉज मैथ्स में क्या दिक्कत रहता है कि प्रैक्टिस नहीं हो पाती उतनी ज़्यादा, कि पढ़ते तो रहते हैं लेकिन प्रैक्टिस नहीं, तो हर चीज़ के क्विज और सेक्शनल मॉक टेस्ट पहले पूरा परफॉर्मा मिल जाएगा तुमको कि भाई इस दिन ये वाला टेस्ट, इस दिन ये वाला टेस्ट, इस दिन ये ख़त्म करेंगे, उस दिन वो ख़त्म करेंगे, इत-, इतने दिन में पूरा सिलेबस ख़त्म और इस इतने दिन से हमारा रिविजन, सारा कुछ आपको मिल जाएगा, ठीक है। और उसी टाइम बाउंड मैनर पे चलेंगे और इतना टाइम हमने, हमने, हमने रिवीजन के लिए रखना है एकदम टाइम। और कंटेंट का तो तुम्हें कोई डाउट होना नहीं चाहिए, जो लोग पढ़े उन्हें तो कोई डाउट नहीं होगा, लेकिन जो लोग नए उनके लिए बता, उनके लिए भी बता दूं, कंटेंट में आपको कोई शक नहीं होन-, होना चाहिए, ठीक है। जो बोलते हैं ना कि, अ, अर्जुन के निशाने पे और, अ, परमार सर के जो पढ़ाने पे कोई डाउट नहीं होना चाहिए, खासकर कंटेंट में। जो भी यहाँ पे आपको पढ़ाऊँगा एग्जैक्टली वो करेगा। तो जाहिर सी बात है, जो हम लोगों के साथ जो दिक्कत रहा है वो यही रहा था, आप लोगों को यही था, दो मेन प्रॉब्लम्स रही हैं कि सर टाइम बाउंड मैनर पे लास्ट के टाइम पे आते हैं और कंटेंट देते हैं और चले जाते हैं, सिलेक्शन होता है। तो जब उतने कंटेंट में सिलेक्शन हो जाता है, डायरेक्टली फंस जाता है, तो फिर अगर सर काफ़ी टाइम पहले से उन चीज़ों को कवर आप करवाएं तो हमारा तो काफ़ी चीज़ें हो जाती हैं। तो इसी वजह से पहले से और काफ़ी टाइम बाउंड मैनर पे और सारी चीज़ें एकदम प्रिसाइजली। और दूसरा जो रहा है एक्स ग्रुप वालों का, तो एक्स ग्रुप वालों के लिए प्लान हो रहा है, लेकिन इसीलिए मैंने आपको बोला था शुरू में कि अगर मुझे बोला गया पेड़ काटने के लिए तो मैं कुल्हाड़ी को पहले शार्प करूँगा, उसको पैना करूँगा, तब उसको मारूंगा, और ये होती है राइट स्ट्रैटेजी। तो अभी मुझे बस आप टाइम दो तकरीबन मैक्सिमम दस दिन का, ठीक है। सारी चीज़ों के साथ मैं आपके लिए सामने आने वाला हूँ और सारी चीज़ें, क्योंकि अगर चीज़ें कर रहे हैं तो फिर मैं एकदम कमर कस के आपके सामने आऊँगा और सारी चीज़ों का अनाउंस करूँगा कि भाई पी टी एस, महा पी डी एफ, कुछ ऐसा प्लान किया था कि भाई पी टी एस, महा पी डी एफ, वीडियो सब कुछ आपको एक जगह संग्रहित होकर मिल जाए, फिर आपको इधर का उधर ना जाना पड़े, कहीं भी मन आपका ना भटके, सीधे आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे और सिलेक्शन लें, ठीक है। और वो सारी चीज़ें जैसे मैंने बताया, सिर्फ आपको, अ, अराउंड एट टू टेन डेज़ का वेट करना है, तकरीबन दस अक्टूबर के अराउंड आपको अनाउंसमेंट सुनने को मिल जाएगा। और हाँ, मैं अभी बता दूं कि जो भी हम लोग प्लान कर रहे हैं, कुछ एक ऐसा होलसम प्लान कर रहे हैं और वो आपका पेड रहेगा, ठीक है, ताकि हम भी एक तरह से ऑनेस्ट रह सकें पूरे प्रोसेस में, हम भी रेगुलर रह सकें, बिकॉज हमारे ऊपर भी होगा कि हाँ भाई स्टूडेंट पे किया, और आप भी सीरियस रह सकें उसमें प्रोसेस में, ठीक है। आप भी नॉन सीरियस, अ, ना रह सकें कि भाई चलो फ्री में हो रहा है, आप भी सीरियस रहें। और ये फ़ीस बहुत ही नॉमिनल रखेंगे, सिर्फ इसीलिए ताकि स्टूडेंट बस सीरियस हो, ठीक है। और हमारे भी एक तरह से एक, अ, हम कमिट में, अ, कमिटेड रहें कि हमने ये कमिट किया, स्टूडेंट ने फ़ीस पे किया, तो वो और सारी चीज़ें एकदम से स्मूथली तौर पे चलती रहें, ठीक। तो ये आपको जैसे मैंने बताया कि अराउंड आठ से, अ, बस अराउंड दस दिन का आप टाइम दो, ठीक है, सारी चीज़ें आपको सुनने को मिल जाएंगी। और यकीन मानिए जो, जो इस बार सिलेक्शन दिए थे, लिख के ले लीजिए, चाहे ऑनलाइन हो कहीं चाहे ऑफलाइन हो, हाईएस्ट सिलेक्शन रेशियो यहीं का रहेगा, ये मैं दावा करके आपको बोल रहा हूँ अभी। और ये जिस दिन रिजल्ट आएगा, ये आप मान के चलो कि अराउंड आपका मिड ऑफ फेब्रवरी में रिजल्ट आएगा, उस दिन ये बात को नोट करके रखिएगा। बस ज़्यादा नहीं बोलूँगा, बाकी हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे मैंने बताया कि आपको जब अनाउंस मैं करूँगा सारी चीज़ें, और एक्स ग्रुप के रिगार्डिंग भी प्लान किया जा रहा है, तो जो धब्बा लगा है इस चैनल पे कि एक्स ग्रुप के रिगार्डिंग कुछ नहीं करवाते हैं, वाई ग्रुप के रिगार्डिंग सब करवाते हैं, तो वो भी अभी मिटाने का टाइम आ चुका है, ठीक है। बाकी अगर आपको कुछ और डाउट है इसके रिगार्डिंग तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर देना, और हो सके तो टेलीग्राम को हो सके नहीं ज़रूर ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम को, because वहाँ पे क्विजेस चालू हैं, तब तक क्विजेस अटेम्प्ट करते रहो, जितना कंटेंट मिल रहा है उसको करते रहो। और कोस्ट गार्ड का भी तुम्हारा एग्जाम लगा हुआ है ना नवंबर लास्ट में बहुत लोगों का, उसके लिए क्लासेस चली रही हैं। बस अनुज सर के थोड़ा इस समय तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, इसीलिए थोड़ा ब्रेक हो गया, बट ऑलमोस्ट आप ये मानो कि कल परसों से उनका भी क्लास चालू हो जाएगा। और जीके का क्लास आज इसी से नहीं मिल पाया because आज मुझे ये सारी चीज़ें बतानी थी, क्योंकि कॉल कर करके आपने दिमाग ख़राब कर दिया था, तो ये बताना ज़्यादा ज़रूरी था कि आपका date of birth का ब्लॉक क्या रहेगा। बस घुमा फिरा के दो साल का इस बार रिलैक्सेशन नहीं रहेगा, ठीक है। बाकी टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, ताकि आपको फर्दर वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।